Figma काफी चेंज हो चुका है और हमें मिल गया है अर्ली एक्सेस अपडेटेड वर्जन का। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि ये एक्चुअल में चेंज क्या हुआ है, कौन से ऑप्शंस कहाँ कर दिए गए हैं, मेन्यू बार्स में कुछ चेंजेस आए हैं, ऑप्शंस जो है उनकी प्लेसमेंट चेंज कर दी गई है, कुछ आइकन्स चेंज कर दिए गए हैं। तो आपको कंफ्यूजन ना हो इसके लिए ये वीडियो बनाई गई है। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि क्या इंटरफेस में चेंजेस आए, कौन से ऑप्शंस कहाँ पे आ गए और नए फीचर्स जो भी आए हैं मोस्टली एआई रिलेटेड फीचर्स आए हैं, उनकी डेडिकेटेड स्पेशल वीडियो जल्दी आ रही है। तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पास में आ रहे बेल के सिंबल पर भी क्लिक कर दीजिए और चलते हैं हमारी वीडियो में। प्रैक्टिकल वे में हम लोग देखते हैं कि क्या कुछ नया है Figma में। तो क्योंकि मुझे अर्ली एक्सेस मिल चुका है Figma के नए वर्जन का, तो मैं आपको गो थ्रू करवा देता हूं कि क्या मेजर चेंजेस हुए हैं Figma के इंटरफेस में और ऑप्शंस कहां से कहां कर दिए गए हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आप यही देख रहे होंगे कि हमारी ये जो फ्लोटिंग जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, लेकिन फ्लोट नहीं है, हम लोग इसे इधर उधर नहीं कर सकते। तो दोनों साइड के जो पैनल्स हैं वो राउंड कॉर्नर्स के साथ में हमको डिटैच्ड वे में दिखाई दे रहे हैं और रूलर्स जो है वो साइड में हमें दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ मेजर जो चेंज दिखाई दे रहा है वो ये है कि टॉप मेन्यू बार पहले हुआ करती थी, उस मेन्यू बार को नीचे कर दिया गया। आप यहाँ देख पाएंगे नीचे रख दिया गया है ताकि टॉप का एरिया टोटली ब्लैंक रहे। अब वो ऑप्शंस गए कहाँ फिर, तो उसको देखेंगे। काफी इंपॉर्टेंट है ये समझना, क्योंकि पहले जो हम देखते थे कि टूल बार आती थी वो तो नीचे आ गई है, फिर सेंटर में हमें Figma फाइल का नेम दिखाई देता था, एरो के क्लिक करने पे काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देते थे, तो वो यहाँ पे आ रहे हैं। ये ड्राफ्ट में है, पहले ड्राफ्ट स्लैश नेम दिखाई देता था, राइट, अभी कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। इससे पहले चलें तो कॉर्नर पे यहाँ पे मेन मेन्यू आपको दिखाई देगी, तो सारे ऑप्शंस वही हैं जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा ये जो आइकन आप देख रहे हैं यहाँ पे, इससे क्या होने वाला है, मिनिमाइज हो जाएगी दोनों साइड के पैनल्स और ये काफी रिलीफ देने वाला है। एसेट्स में अगर आप जाते हैं तो आपको एक नया यहाँ पे कुछ देखने के लिए मिलने वाला है जो कि है थ्री टाइप्स की किट्स। यहाँ पे मटेरियल डिजाइन किट आपको दी जा रही है, सिंपल डिजाइन सिस्टम जो Figma ने खुद क्रिएट किया है वो आपको यहाँ पे मिल रहा है। इसके अलावा iOS 18 और iPad OS 18 की भी आपको किट मिल रही है। यहाँ पे आपको कंपोनेंट्स मिलेंगे और डायरेक्ट ही ड्रैग ड्रॉप करते हुए आप अपना काम इजीली कर पाएंगे। चलिए फाइल्स में हम लोग फिर से जाते हैं तो यहाँ पे आपको पेजेस मिलते हैं एज इट इज, यहाँ सर्च का ऑप्शन मिल ही रहा है और लेयर पैनल आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से मिल रहा है जो हमेशा से था। बाकी ऑप्शंस थे जैसे कि यहाँ पे आपको प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देती थी तो वो यहाँ पे डाल दी गई है, और जो प्रेजेंट एंड प्रीव्यू के ऑप्शंस है वो आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। शेयर का ऑप्शन यहाँ आ रहा है, तो इस पर क्लिक करने के बाद जो हमें ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं उनमें कोई ज़्यादा चेंज नहीं है, थोड़ा सा इंटरफेस का लुक एंड फील चेंज किया गया है। इसके बाद चलते हैं, आपको डिज़ाइन और प्रोटोटाइप के टैब्स कुछ इस तरह से मिलने वाले हैं, ऑप्शंस वही वाले यहाँ आपको शो हो रहे हैं। कुछ आइकन्स वगैरह हैं जो थोड़े थोड़े अलग वे से आपको दिखाई देने लगे हैं। ओके, अगर हमने कोई भी लेयर सेलेक्ट नहीं की है तो हमारे जो लोकल स्टाइल्स वेरिएबल्स दिखते हैं तो वो कुछ इस तरह से दिखाई दे रहे हैं, आप देख पा रहे हैं। और अब हम लोग चलते हैं थोड़ा अंदर, अगर हमने कोई फ्रेम सेलेक्ट किया हुआ है तो उसका नेम और यहाँ इसे कंपोनेंट बनाने के लिए ऑप्शंस और ये यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जो कि सेंटर में पहले आया करते थे कंपोनेंट और वेरिएंट्स बनाने के लिए, तो वो ऑप्शंस आपको अब यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और यूनियन स्केल और ये सारा ऑप्शंस यहाँ पे आपको डाल दिए गए हैं।
तो जो टॉप मेन्यू बार थी उसके कुछ ऑप्शंस आपको लेफ्ट पैनल में मिल रहे हैं, कुछ ऑप्शंस आपको राइट पैनल में मिल रहे हैं नीड के अकॉर्डिंग। फिर जाते हैं नीचे तो कुछ इस तरह से आपको ये ऑप्शंस ऐसे दिखाई दे रहे हैं। अभी यहाँ पे यहाँ पे रोटेट का ऑप्शन है और फ्लिप का ऑप्शन आपको डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया गया है। इसके अलावा ऑटो लेआउट में अगर देखें तो कुछ चेंजेस यहाँ पे भी हुए हैं, कुछ आइकन्स अलग वे से आए हैं, आप देख पा रहे हैं, और ये रीसाइज टू फिट का ऑप्शन आया है, राइट। और इसमें विड्थ और हाइट चेंज करने का जो ऑप्शन है, या फिर हम लोग जो बाकी ऑप्शंस करते हैं फिक्स विड्थ या हग कंटेंट या फिल कंटेनर, वो सारा आपको एज इट इज मिल रहा है, लेकिन उसकी प्लेसमेंट ऊपर से इसके ऑटो लेआउट के अंदर ही अब कर दी गई है। इसके अलावा थोड़ा सा अपीयरेंस इसका चेंज किया गया है। फिर है क्लिप कंटेंट का आपको जो चेकबॉक्स दिखाई देता था, अब यहाँ पे आपको टू ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, शो कंटेंट और क्लिप कंटेंट। इसके बाद चलें तो अपीयरेंस का ऑप्शन आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, अलग से बना दिया गया है यहाँ पे, और कुछ अलग-अलग जगहों पे जो ऑप्शंस पड़े होते थे उनको एक जगह कलेक्ट करके रख दिया गया है। जैसे कि अपीयरेंस में ये हाइड अनहाइड कर सकते हैं, ब्लेंडिंग ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे, ओपेसिटी और कॉर्नर रेडियस का जो पहले ऊपर हुआ करता था उसे अब यहाँ पे कर दिया गया है। बाकी के जो ये ऑप्शंस है वो सेम इस तरह से वर्क करेंगे। फिल के अंदर भी सेम है, नथिंग चेंज्ड। स्ट्रोक का ऑप्शन आपको एज इट इज दिखाई देने वाले हैं, राइट। और इफेक्ट्स हैं, इफेक्ट्स में अगर आप जाएं तो कुछ आइकन थोड़ा अलग वे से आ रहा है, और इसको सेटिंग्स जो इसकी हैं वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई दे रही है। आप यहाँ से ही डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं अलग जो इफेक्ट्स आपने लगाने हैं। इसके अलावा सिलेक्शन कलर्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे इस तरह से दिखाई दे रहा है, कुछ कलर्स और प्लस नाइन वन इस वे से आपको दिखाई दे रहे हैं। एक्सपेंड करने पे आपको ये सारे कलर्स दिखाई देंगे जो भी आपने लेयर सेलेक्ट की है उसके अंदर के कलर्स। और लेआउट ग्रिड है, आपको कुछ इस तरह से ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, आप देख पा रहे हैं। ज़्यादा इसमें भी कुछ चेंज नहीं है। और एक्सपोर्ट में जाते हैं तो वो सेम ऑप्शंस आपको एक्सपोर्ट में भी मिल जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं हमारे टूल बार की। ओके, तो यहाँ पे आप ऑप्शंस देख रहे हैं, थोड़े थोड़े आइकन्स जो हैं उनको रिवैम्प किया गया है, थोड़ा थोड़ा चेंज किया गया है। और सबसे पहले आपको मूव टूल जो मिल रहा है उसमें आपको ये थ्री टूल्स मिल रहे हैं। यहाँ पे फ्रेम के अंदर भी आपको थ्री टूल्स मिल रहे हैं। शेप्स एज इट इज़ हैं वहीं आपको मिल रही हैं। पेन टूल, पेंसिल टूल, यहाँ टेक्स्ट टूल और कमेंट्स एंड एक्शंस। एक्शंस का ही सारा खेल यहाँ पे होने वाला है। एआई के सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, जिसमें ऑल एसेट्स या प्लगइन्स आपको इस तरह से दिखाई देंगे। और डिजाइन टूल्स जो हैं, यहाँ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं मेक डिजाइन, यानी कि आप प्रॉम्प्ट लिख के अपना डिजाइन क्रिएट करवा सकते हैं यहाँ से, और ये डिजाइन क्रिएट करके देगा। जल्दी ही हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इन सारे फीचर्स को देखने वाले हैं। तो मेक प्रोटोटाइप है, जिसे कि हम लोग ऑटोमेटिकली प्रोटोटाइप अब कर पाएंगे, मैनुअली हमें ड्रैग करके करने की जरूरत नहीं है। एआई अपनी समझ के अकॉर्डिंग करेगी, लेकिन हाँ मैंने चेक कर लिया, कुछ इसमें मिस्टेक्स होती हैं। रीनेमिंग लेयर्स, ये अपने आप समझेगा कि लेयर्स कौन सी हैं। जैसे बटन की अगर लेयर है तो उसे बटन नेम दे देगा, राइट।
इस तरह से परफेक्ट नेम्स ऑटोमेटिकली एआई आपको दे देगा और रिप्लेस कंटेंट है, किसी भी और वे से आप कंटेंट अपना लिखा सकते हैं। हम आगे आने वाली वीडियो में देखने वाले हैं। एंड देन ऑप्शंस आ जाते हैं रीराइट करने का, शॉर्टन करने का, किसी टेक्स्ट को ट्रांसलेट करने का। तो ये सारे ऑप्शंस इन बिल्ट आपको figma में ही अब मिल जाएंगे, राइट। और इमेज एडिटिंग में आपको नई इमेज बना सकते हैं आप, आ, अपने जो एग्जिस्टिंग डिजाइन है उसमें इमेजेस को जनरेट करके लगा सकते हैं। इसके अलावा रिमूव बैकग्राउंड का जो आपको पहले प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ता था, अब वो करने की जरूरत नहीं है, आपको इनबिल्ट फीचर दे दिया गया है। आप यहाँ से डायरेक्ट इनबिल्ट फीचर से अपनी इमेजेस का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। इसके अलावा एक और भी काफी इंटरेस्टिंग इसमें अपडेट डाली गई है, जो अगर हम लोग एआई के थ्रू डिजाइन बना लेते हैं तो उसके बाद मेक चेंजेस का ऑप्शन आता है और हम लोग क्विकली थीम यहाँ से रिप्लेस कर पा रहे हैं, अपना कलर चेंज कर पा रहे हैं और डार्क और लाइट थीम में हमारा पूरा डिजाइन जो है वो कन्वर्ट कर पा रहे हैं। ओके, एंड इसके अलावा डिज़ाइन को कॉम्पैक्ट बनाना है, एक्सपेंड करना है, कुछ इस तरह से ईजिली कर पा रहे हैं। टेक्स्ट एकदम से हम लोग चेंज करके इनिशियल जो आइडियाज़ हमें क्लाइंट को देने होते हैं वो ईजिली हम लोग यहाँ पे क्विकली बना पाएंगे। तो ये सारे एआई के फीचर्स ही हैं और भर भर के एआई के फीचर्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये जितने भी एआई फीचर्स आप देख रहे हैं इसके लिए डेडिकेटेड अलग से वीडियो आएगी। ईच फीचर को हम लोग समझने वाले हैं कि कैसे आपकी लाइफ चेंज होने वाली है एज ए ui designer. इसके बाद यहाँ पे आपको डेव मोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि पेड वर्जन में काम करेगा। तो डेव मोड में थोड़ा और आपको अच्छे से कोडिंग मिलने वाली है। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया अगर इन टैब्स पे, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ देखिए तो आपको स्टाइल्स और लेआउट का यहाँ पे प्रॉपरली कोड्स भी मिल रहा है। हम लोग डेव मोड की ज़्यादा बात नहीं करने वाले हैं क्योंकि मोस्ट ऑफ केसेस में आप लोगों के पास फ्री वर्जन होता है। डेव मोड की अलग से हम लोग आगे चल के वीडियो बनाएंगे। तो डेव मोड में इसके अलावा जो मेजर चेंज हुआ है वो यही है कि आप अपने डिजाइन को सिंक कर सकते हैं कोडिंग के साथ में। और एक बार आपने अगर डिजाइन बना दिया और कोड में कन्वर्ट कर दिया है तो पहले यही होता था कि अगर आपने डिजाइन में कुछ चेंज किया है तो अगेन वहां चेंजेस करने पड़ते थे, लेकिन अब आप डिजाइन में चेंज करेंगे और कोड में अपने आप सिंक होके वो चेंजेस होते रहेंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आई होगी। इस वीडियो में हमने इंटरफेस को देखा है कि क्या चेंजेस आए हैं लुक एंड फील के, और जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि नए नए जो फीचर्स आए हैं उनकी detailed videos quickly back to back इसी चैनल पे आने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और बेल के सिंबल पे भी क्लिक कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको क्विकली मिल जाए। Thank you.